सबको नमस्कार दिल्ली में अभी तक 3515 केस कल रात तक हुए हैं लगबग साड़े तीन हजार इन में से 1100 लोग ठीक होके अपने घर चले गए हैं 69 लोगों की मौत हो गई और 262 अभी एक्टिव हैं एक तरह से अगर इसको देखा जाए साड़े तीन हजार केस हुए हैं तो एक मन में यह आता है कि दिल्ली के अंदर केस बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं लेकिन दिल्ली में हमने निरने लिया कि हम टेस्ट खूब कराएंगे ताकि पता चल जाएगी कौन संक्रमित है उसको फिर इलाज कराया जा सके उसको फिर अलग किया जा सके ताकि वो और लोगों को ना फैलाए हम दिल्य में खूब टेस्ट करा रहे हैं जम के टेस्ट करा रहे हैं आज दिल्य के अंदर हर दस लाख की पॉपुलेशन पे लगबग तेईस सो टेस्ट हो रहे हैं अंग्रेजी में कहते हैं पर मिलियन पॉपुलेशन पे तेईस सो टेस्ट हो रहे हैं जबकि पूरे देश का average जो आंकड़ा है वो है लगबग 500 के करीब का तो पूरे देश में 500 के करीब test हो रहे हैं जिसके against में 200 test दिली के अंदर हो रहे हैं इस वज़े से दिली में cases की संख्या ऐसे लगता है जैसे काफी बढ़ती जा रही है लेकिन एक positive इसका ये है कि हमारे लोग infect होके ठीक होके जा रहे हैं 1100 लोग ठीक होके चले गए और भी मैंने आज पता किया था अगले आने वाले चंद दिनों के अंदर और भी कई लोग अपने अपने घर ठीक होके जाने वाले हैं दिल्ली के अंदर जितने लोग infected मिले साड़े तीन हजार उनमें मरने वालों की भी संख्या 69 है जो अन्य देश और अन्य राजियों के मुकाबले में अगर रेशो देखा जाये तो वो भी लगबग कम है लेकिन फिर भी अपने को इसको और कम करना है हम पूरी कोशिश कर रहे हैं और पूरी दिल्ली के अंदर खूब सारे containment zones बनाए हैं containment zones अब कई containment zones है जो ठीक होके खुलते भी जा रहे हैं और सारी machinery लगी हुई है सब लोग लगे हैं तो एक तरफ अपने को करोना को फैलने से रोकना है और दूसरी तरफ कोशिश करनी है कि अगर किसी को हो भी जाए तो वो ठीक होके अपने घर चला जाए मौत नहीं होनी चाहिए किसी भी हालत में एक अच्छी ख़बर यह है कि LNJP अस्पताल के अंदर हमें केंद्र सरकार से permission मिली थी plasma therapy को try करने के लिए trial करने के लिए उसके हमने कुछ चंद मरीजों को plasma therapy दी उनमें पहला मरीज कल ठीक होके अपने घर चला गया है plasma therapy की वज़े से जो की serious था काफी serious था ICU में था लेकिन कल वो ठीक होके अपने घर चले गए हैं तो हमें initial नतीजे plasma therapy के अच्छे मिल रहे हैं अभी कुछ दिन पहले केंद्र सरकार की तरफ से कुछ बयान आये थे जिसकी वज़े से confusion यह हुआ कई लोगों के मेरे पास phone आये कि जी क्या plasma therapy बंद कर रहे हो केंद्र सरकार ने केवल इतना कहा था कि जिन लोगों को केंद्र सरकार से approval है वही लोग plasma therapy के trial करें दूसरे लोग ना करें plasma therapy के अभी नतीजे final नहीं हुए हैं अभी trial चल रहे हैं यही के अंद्र सरकार ने कहा था और वो हम भी मानते हैं कि अभी हम लोग भी trial कर रहे हैं LNJP hospital के अंदर जो serious marriage हैं उनके उपर हम trial कर रहे हैं ट्राइ करके देख रहे हैं कि वही इसके नतीजे कैसे आते हैं जैसे जैसे जो नतीजे आ रहे हैं मैं आपके सामने रख देता हूं शुरुवाती नतीजे अच्छे आएं लेकिन उमीद करते हैं कि आगे भी अच्छे नतीजे आएंगे ताकि अपने को एक समधान मिल तो कुछ लोगों ने कहा कि क्या आप बंद कर रहे हैं नहीं दिल्ली के अंदर प्लाजमा थिरेपी के ट्राइल पूरी जोर शोर से चल रहे हैं और जैसे जैसे जो जो नतीजें आएंगे मैं आपको बताता जाओंगा मुझे बेहत खुशी है ग्यारा सो के करीब लोग जो दिल्ली में ठीक हो गए उनसे हम लोग संपर्क कर रहे हैं और सभी लोग लगवग अपना प्लाजमा डोनेट करने को तयार हैं को यह लगता है कि यार मैं बच गया अब मेरे प्लाजमा की वज़े से अगर कोई और बचता हो तो बहुत अच्छी बात है तो मैं सब लोगों का जो जो लोग प्लाजमा के लिए डोनेट कर रहे हैं जो रिकवर हो गए उन सब का तहे दिल से शुक्रियादा करना चाहता कि वो दूसरों की जिंदगी बचाने के लिए अपना प्लाजमा डोनेट कर रहे हैं इस वक्त सबसे बड़ी मार गरीबों को लगी है रोज कमाने खाने वालों को बहुत बुरी मार लगी है उनके घर में तो खाने पीने के लाले पड़ गए है तो अपनी तरफ से हम पूरी गुना दिया था साड़े साथ किलो राशन प्रतिव्यक्ति दिया था इस महीने हम लोग दस किलो राशन प्रतिव्यक्ति दे रहे हैं ताकि आपका घर चलता रहा है आपका खाना चलता रहा है आपके घर में खाने के दिक्कत ना हूँ और राशन के साथ साथ कई लोगों का यह आया था जी केवल राशन से काम नहीं चलता तो हमें किट दे रहे हैं जिसमें आपकी रोजमर्रा की जरूरते की छेसा चीजें हैं साबुन है तेल है इस तरह की नमक है इस तरह की छेसा चीजें आपको बनाके किट में दे रहे हैं ताकि आपकी रोजमर्रा की जिन्दगी चलती रहे कोटा के अंदर हमारे दिल्ली के कुछ बच्चे जो IIT की तयारी करने के लिए गए थे वो फसे हुए थे उनके कई मेसेज़े आते थे मेरे पास पिछले कुछ दिनों से कि जी हमें वापस बुलाओ मेरे हाथ बंदे हुए थे क्योंकि केंदर सरकार की मनजूरी के बिना हम कोई अक्शन नहीं लेना चाहते थे परसो केंदर सरकार ने मनजूरी दे दी है आज दिल्ली से लगबग 40 बसें कोटा जा रही हैं और मुझे उमीद है कि शायद कल ये बसें उन बच्चों को लेकर वापस आ जाएंगी और मैं मुझे खुशी है कि वो बच्चे अब अपने माबाप से मिल पाएंगे मैं उनको ये ही कहना चाहता हूं कि आने के बाद 14 दिन तक अपने घर में सेल्फ कॉरेंटाइन करना है ताकि दूसरों को ना फैले आपके घर के लोगों को भी ना फैले और दूसरे लोगों को भी ना फैले मैं पस कई लोगों के फोन आ रहे हैं कई लोगों के मेसेज़ज आ रहे हैं कि जी यूपी के बिहार खे जहारखंड के जो लोग अपने अपने घर जाना चाते है उनका क्या तो सभी सरकारों के साथ बातचीत चल रही है जैसे आज मैंने आपको कोटा के बारे में बताया अन्य सरकारों के साथ भी बातचीत के जो नतीजे निकलेंगे हम आपको जरूर बताएंगे जो भी final planning होगी हम आपको जरूर बताएंगे तब तक अपने अपने घर में रहिएगा घर से बाहर मत निकलिएगा लॉकडाउन का पालन करिएगा ताकि हम करोना को हरा सकें और जल्दबाजी बेचैनी मत करिए इस वक्त सैयम रखना बहुत जरूरी है जिस राज्ये के साथ जो भी फाइनल होगा मैं आपके सामने आके आपको बताऊंगा और जितने आम आदमी पार्टी के वॉलंटियर्ज हैं उनसे मैं कहना चाहता हूँ आम आदमी पार्टी कोई पार्टी नहीं है आम आदमी पार्टी एक करांती है आप सब लोग करांती कारी हैं, आप तन, मन, धन, देश के नाम समर्पित करके आम आदमी पार्टी में आये थे, यही मौका है अपनी देश भक्ती और अपने जजबे को देश के लिए समर्पित करनेगा, आप बिलकुल निडर होके इस वक्त जनता की सेवा कीजिए, एक तो यह करना है कि अपने इलाके के अंदर किसी को भूखे नहीं मरने देना, अपने इलाके के अंदर किसी को भी कोई भी किसी भी चीज की किसी को जरूरत है, आप आगे बढ़के उसकी मदद कीजिए, यह पुन्य का काम भी है, यह देश भक्ती का काम भी है, और बिलकुल और बहुत दर्दनाक कई लोगों के दिक्कत हो रही है उन सब की मदद करनी है और अगर कुछ भी मेरी जरूरत पड़े सरकार की जरूरत पड़े हमें भी बताते रहेगा बहुत बहुत शुक्रिया